हेलो फ्रेंड वेलकम टो अवीना निटिंग में देखी आज मैं आपके दिए बहुत ही प्यारा से फ्लावर लेकर आहीं और यह बहुत ही प्यारा और सुन्दर लगता है आप इसे लेडिस कार्डिगन में अप्लाई कर सकते हैं लेडिस शौल में और इस टॉल में किसी में भ सकते हैं इस तरह से एक फ्लावर डालिए बहुत प्यारा लगता है तो इसको बनाना बहुत आसान है तो चलिए आज हम इसको बनाना सीख लेते हैं सबस्क्राइब करें अवीना निटिंग को और बराबर में बैल आइकन का बटन है उसे जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आन में इसको अप्लाई करें तो 14 के मुल्टिपल में फंदे डालें और एक फंदा एक्स्रा रखें 16 सलाई का हमारा पैटरन है यानि कि पूरा फ्लावर जो है हमारा 16 सलाई में बनकर तयार हो जाता है तो चलिए इसको बनाना सीख लेते हैं इसको बनाने के लिए मैंने यहां पर 14 फंदे लिए और एक फंदा एक्स्रा रखा यानि के टोटल 15 फंदे हैं और यहां पर हम एक फ्लावर बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं यहां पर देखिए ध्यान से देखिएगा फ्रेंड इसको बनाना बहुत ही आसान है हम यहां पर दो फंदे बुनेंगे यह मैnt second color से तीन भनेंगे है कि दो फंदे हम यहां पर फिस्ट फंदे से बनेगे कि पांच फंदे बनेंगे हम यहां पर सेकिद कलर से कि यह यह डिजाइन के पहली सलाई है और यह देखिए अब हम यहां पर बनेंगे तीन फंदे अब देखे आजाते हैं उल्टी सलाई में यानि रिजाइन की तूसरी सलाई अब देखे ध्यान से देखेगा प्रैंट्स अब हम यहाँ पर दो फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से पांच फंदे बुनेंगे हम यहाँ सेकेंड कलर से दो फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से एक फंदा बुनेंगे यहाँ पर हम सेकेंड कलर से और बाके के यह आज फंदे हम फस्ट कलर से बुनेंगे तो यह दिखें सलाई कंप्लीट हो गए आ जाते हैं सीधी सलाई में अब हम यहाँ पर छे फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर सेकिंड कलर से दो फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से छे फंदे बुनेंगे सौरी पांच फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर यह सेकिंड कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर फस्ट कलर से देखिए सलाई भी कंप्लेट हो गई आ जाते हैं उल्टी सलाई में दिहान से देखिएगा पहला फंदा हम फस्ट कलर से ही बुनेंगे तीन फंदे बुनेंगे हम सेकेंड कलर से तीन फंदे बुनेंगे हम फस्ट कलर से एक फंदा बुनेंगे हम सेकेंड कलर से पाके के जो फंदे बचे हैं यह हम फस्ट कलर से बुन लेते हैं इन देखिए यह सलाई हमारी हो गई कम्प्लेट यहां पर तो यह देखिए हमारे डिजाइन के यहाँ पर चार सलाई कंप्लेट हो गई अब पांच में सलाई से हमारा फ्लावर भी बनना शुरू होगा यानि के हमारा यहाँ एक और कलर एड़ होगा तो यहाँ पर देखिए चार भंदे बुनेंगी पस्ट कलर से और यहाँ पर अब हम से एक और कलर लेकर आएंगे यानि हमारा थर्ड कलर तो यहाँ पर देखिए हम इससे दो फंदे बुनेंगे एक फंदा बुनेंगे हम पस्ट कलर से एक फंदा हमारा सेकिंड कलर से एक फंदा हमारा पस्ट कलर से और यहाँ पर दो फंदे हमारे यहाँ पर देखिए दो फंदे हमारे सेकिंड कलर से वो सौरी थर्ड कलर से जो हमारा फ्लावर का कलर है और बाकिके फंदे यह हमारे फिर्स्ट कलर से तो यहां देखे यह पत्ता हमारा मुकंबल हो चुका है अब आजाते हम उल्टी सलाई में उल्टी सलाई में देखे ध्यान से देखेगा यहां पर हम तीन फंदे बुनेंगे फिर्स्ट कलर से चार पंदे बुनेंगे हम यहां थर्ड कलर से एक पंदा बुनेंगे हम यह नहीं अचार पंदे बुनेंगे हम यहां पर यह फ्लावर वाले देखिए इस तरीका से अभी लास्ट के तिन फंदे हैं यह हम फस्ट कलर से बुन लेते हैं अब देखिए अब हमारा इस तलाई में यह वाला कलर जो है पत्ती वाला कलर जो है और आफ हो जाएगा यानि हमारा जो second कलर है अब सारा डेजाइन जो हमारा चलेगा फस्ट कलर में और थर्ड कलर में चलेगा यानि यह जो हमारा बेस कलर है और जो फ्लावर का कलर है अब यही चलेगा से तो अब देखें तीन फंदे हम फस्ट कलर से बुनेंगे चार फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे फर्स्ट कलर से चार फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से तीन फंदे बुनेंगे हम यहाँ फर्स्ट कलर से यह देख्ये अब आजयते हैं क्टी सलाई में तो यहहां पर देख्ये चार फंदे बुनेंगे हम फसड कलर, तीन फंदे कbenके हम यहां पर फ्रस्ट कलर, वह पर स्वार्ड कलर से इक फंद्द बुनेंगे फस्ट कलर से, फिर से तीन फंदे बुनेंगे हम थर्ड कलर से चार फंदे बुनेंगे हम फर्स्ट कलर से आ जाते हैं सीधी सलाई में ये दीखे फ्रेंड्स दो फंदे बुनेंगे हम फर्स्ट कलर से दो फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से दो फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर फिर से फस्ट कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे फस्ट कलर से एक फंदा बुनेंगे फस्ट कलर से 2 पंदे बुनेंगे 1st color से 2 पंदे बुनेंगे हम यहाँ पर 3rd color से 2 पंदे बुनेंगे यहाँ पर हम 1st color से तो यह सलाई भी हमारी यहाँ कंप्लेट हो गई आ जाते हैं उल्टी सलाई में अब यहाँ पर धिहान से देखेगा प्राइन्स एक फंदा बुनेंगे हम फस्ट कलर से अब हम पांच फंदे बुनेंगे यहां पर थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहां पर फस्ट कलर से एक फंदा थर्ड कलर से एक फंदा परस्ट कलर से अब फिसे पांच फंदे बुनेंगे हम यहां पर थर्ड कलर से एक फंदा और बुना पांज हो गए और आकिर का फंदा हमारा फंट कलर से तो यह सलाई हमारी कम्प्लीट हो गई अब देखेए ये वाली सलाई हमारी सेम इसी सलाई की तरह रहेगी एक फंदा पस्ट कलर से, पांच फंदे, सेकिंड कलर से एक फंदा पस्ट कलर से, एक फंदा थर्ड कलर से, एक फंदा पस्ट कलर से, पांच फंदे थर्ड कलर से एक फंदा यह हमारा फस्ट कलर से अब देखिए आप हम यहाँ पर एक फंदा बुनेंगे फस्ट कलर से आप हम बुनेंगे चार फंदे थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे फस्ट कलर से तीन फंदे बुनेंगे हम थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे हम फस्ट कलर से चार फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से देखिए और एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर फस्ट कलर से तो यह सलाई भी कंप्लेट हो गए हमारी अब देखी तिहान से देखिएगा अब हम यहाँ पर दो फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से दो फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर फस्ट कलर से अब पाच फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर यह थर्ड कलर से एक फंदा बुनेंगे हम यहाँ पर फस्ट कलर से, दो फंदे बुनेंगे हम यहाँ पर फस्ट कलर से, दो फंदे बुनेंगे फस्ट कलर से, तो यह सलाई हो गए complete, आ जाते हैं उल्टी सलाई में, अब देखे, दिहान से देखेगा, अब हमें यहाँ पर पांच फंदे बुन लीए हमने अब हम 15 बुलेंगे थरड कलर से Dan कि परसे 5 बंळे बुलेंगे हम पस्ट कलर से खुनों लेगा में इसे सलाई हमारी वाली सेसी सलाई की तरह रहेगही जैसे हमने इससे पहले बुल है आस पंदे बुल लेते हैं पस्ट कलर से पांच बंदे बुनेंगे हम यहां पर थर्ड कलर से, पांच बंदे बुनेंगे हम यहां पर फिस्ट कलर से, आ जाते हैं उटे सलाई में माय डिजाइन के लास्ट सलाई है तो यहाँ पर देखिए हम छे पंदे बुलेंगे फस्ट कलर से देखिए छे पंदे बुल लिए हमने फस्ट कलर से अब हम तीन पंदे बुलेंगे थर्ड कलर से और यहां पर यह 6 फंदे बुल लेते हैं पस्ट कलर से तो देखें हमारा डिजाइन यहां गम्प्लीट हो गया एक सलाई और बुल लेते हैं हम अपने बेस कलर पूरी हम एक ही कलर से बुलेंगे तो यह देखिए सीधी बुल लेते हैं इस सलाई को और पूरी एक ही कलर से बुलेंगे तो यह देखिए तो यह देखिए हमारा फ्लावर बन कर तयार हो गया और कितनी आसान तरीक है से देखिए कितना प्यार लगता है बहुत ही प्यारा सा और संदर सा यहारा फ्लावर बन कर तयार हुआ है और अगर आपको मेरा हे डिजाइन पसंद आता है तो प्लिस लाइक और शियर ज़रूर करें कमेंट्स करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें आँगी फिर एक नया पैटरन लेकर आपके खिदमत में तब तक के लिए गुड़ बाई थैंक यू